Hello student, myself Usha Bhimani. I will teach you science subject for class seven. Class seven का चैप्टर का नाम है हमारा Nutrition In Animals. Nutrition मतलब क्या होता है? पोषण करना, मतलब जानवरों को भी न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है। जैसे कि हमने पिछले चैप्टर फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था कि न्यूट्रिशन इन प्लांट्स, वैसे ही इसमें किसकी ज़रूरत पड़ती है? Nutrition In Animals. मतलब जैसे जैसे प्लांट्स में पोषण चाहिए वैसे एनिमल्स में भी पोषण चाहिए। अब हम इसमें क्या पढ़ेंगे? होलोजोइक न्यूट्रिशन पढ़ेंगे, Nutrition In ह्यूमंस पढ़ेंगे, न्यूट्रिशन इन अमीबा पढ़ेंगे और न्यूट्रिशन इन रूमिनेंट्स पढ़ेंगे। चलो स्टूडेंट्स, हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। You can already learn in the previous chapter that plants prepare food on their by the process of photosynthesis. हमने पहले चैप्टर में पढ़ा जो प्लांट्स था वो अपना खाना बनाता था खुद किसके प्रोसेस से? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से बनाता था। बट एनिमल्स कैन नॉट. क्या एनिमल्स फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से अपना खाना बनाते हैं? बिल्कुल भी नहीं। Animal gets their food from plants either directly और या इनडायरेक्टली। मतलब जो एनिमल्स है वो अपना फूड कैसे बनाते हैं, या तो डायरेक्टली प्लांट्स के ऊपर डिपेंड रहती है या तो इनडायरेक्टली प्लांट्स के ऊपर डिपेंड है। The food is utilized for the growth and the development and the repair of the body. उनको खाना क्यों चाहिए रहता है? अपनी ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए और रिपेयर ऑफ द बॉडी। मतलब कहीं चोट लग जाती है तो हमारे बॉडी के अंदर ऐसी चोट लग जाती है तो with the help of proteins वो उसको रिपेयर कर सकते हैं, सही कर सकते हैं। And for the performing various functions, और बहुत सारे फंक्शंस प्रिपेयर करने के लिए। Food contains food contain many components such as carbohydrates, protein, fats, mineral, vitamin. और फूड के अंदर क्या होते हैं? बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं जैसे विटामिन्स, मिनरल्स, प्रोटीन्स, बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं। These components of food are complex in form, they can not be as such. ये जो फूड रहते हैं ये बड़े कॉम्प्लेक्स में टफ फॉर्म में होते हैं, बहुत मजबूत फॉर्म में होते हैं जिनको हम यूटिलाइज नहीं कर सकते। तो हम उसको यूटिलाइज कैसे करेंगे? जब हम हमारे फूड को छोटे छोटे पार्ट्स में करेंगे, तो हम जब छोटे छोटे पार्ट्स में करेंगे तभी हम उस इन सब चीज़ों को ले पाएंगे। किन चीज़ों को? Carbon di carbohydrates, proteins, fats, इन चीज़ों को हम ले पाएंगे। The breakdown of complex components of food, मतलब कॉम्प्लेक्स कंपोनेंट्स मतलब जो टफ मात्रा में, जो हार्ड मात्रा में है, जो सख्त मात्रा में है, उनको छोटे छोटे फॉर्म में करना, उसको हम बोलेंगे डाइजेशन। क्या बोलेंगे? डाइजेशन बोलेंगे।
Did you ever think what happen to the food inside the body of an animal and a human? आपको पता है जब हम खाना खाते हैं तो उसके बाद क्या होता है हमारे बॉडी के अंदर? आप लोगों को पता है? नहीं पता है ना? अब हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे जब हम खाना खाते हैं तो खाना खाने के बाद कौन कौन सी प्रोसीजर्स होती हैं। First the food is broken into simpler substance. सबसे पहले जो खाना होता है वो छोटे छोटे भागों में टूटता है। It is then absorbed by the body cell body. उसके बाद क्या करता है वो, उसमें जो हमारी बॉडी रहती है, बॉडी सेल्स रहते हैं, छोटे सेल्स मतलब जो छोटे छोटे दाने होते हैं हमारे बॉडी के ऊपर, वो क्या करते हैं उस फूड को एब्जॉर्ब करते हैं और फिर हमको एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। अब एनिमल में क्या होता है, एनिमल भी खाने को लेता है और जब उस खाने को छोटे छोटे पार्टों में यूटिलाइज कर यूटिलाइज करता है तो क्या होता है कि वो जो फूड जो रहता है वो उसको क्या देता है, एनर्जी और ग्रोथ देता है। We human beings take wholesome food and so do majority of animals. This type of nutrition is readymade solid for liquid is known as holozoic nutrition. जो सॉलिड के फॉर्म में रहता है, सॉलिड का फॉर्म मतलब टफ फॉर्म में रहता है, हार्ड फॉर्म में रहता है, जब वो लिक्विड में चेंज होता है तो उसको क्या बोलते हैं, होलोजोनिक न्यूट्रिशन बोलते हैं। तो होलोजोनिक न्यूट्रिशन क्या होता है, मतलब जब हम फूड को, रेडीमेड फूड को मुंह में ले रहे हैं और उसके बाद हम उसको लिक्विड फॉर्म में मतलब पानी के फॉर्म में कर रहे हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, होलोजोनिक न्यूट्रिशन। अब होलोजोनिक न्यूट्रिशन भी क्या है, हमारे बहुत सारे प्रोसेस से चला है, जैसे इंजेशन, देन नेक्स्ट है डाइजेशन और देन है एब्जॉर्प्शन और देन है एसिमिलेशन। फर्स्ट आता है हमारा इजेशन। इजेशन में क्या होता है, process of taking in the food into body of the animal form of external environment. अगर जिस खाने खाने को अगर हम मुंह के अंदर लेते हैं, सिर्फ मुंह के अंदर लेना, उसको हम क्या बोलेंगे, इजेशन बोलेंगे। ऐसे ही डाइजेशन क्या होगा, जब ये खाना दो भागों में बटेगा, मतलब छोटे छोटे भागों में बटेगा, जैसे कि हमने खाने को खाया, देन हम उसको चबा रहे हैं, ब्रेक डाउन मतलब चबा रहे हैं, तो जो चबाने की प्रोसेस होगी वो काय में आएगी, डाइजेशन में आएगी। अब एब्जॉर्प्शन क्या होता है, तो एब्जॉर्प्शन में क्या होगा, जब वो खाना हमको सॉल्युबल न्यूट्रिएंट्स, सॉल्युबल न्यूट्रिएंट्स क्या होता है, पानी के फॉर्म में मिलेगा हमारे बॉडी के सेल्स को, तो उसका मतलब क्या हो जाएगा, एब्जॉर्प्शन हो जाएगा। देन आएगा एसिमिलेशन। तो एसिमिलेशन में क्या होता है, जब वो बॉडी उस खाने को यूज़ करेगी, यूटिलाइज मतलब क्या होता है यूज़ करना, तो यूज़ करेगी तो, तो हम उसको क्या बोलेंगे, एसिमिलेशन। और लास्ट क्या है हमारा, इजिशन। तो इजिशन में क्या होता है, जो हमारा खाना डाइजेस्ट नहीं हुआ तो वो क्या होगा? सॉलिड के फॉर्म में वेस्ट प्रोडक्ट मतलब हमारे पॉटी के फॉर्म में वो बाहर निकल जाएगा। उसको हम क्या बोलेंगे? इजिशन। अब हम क्या पढ़ेंगे? Nutrition in amoeba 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 के अंदर न्यूट्रिशन कैसे होता है वो पढ़ेंगे। ये देखिए, ये क्या होता है? एमेबा होता है। एमेबा कैसे डिजाइन में होता है? ऐसे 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 ऐसे, इनका कोई फिक्स शेप नहीं होता है। जैसे जैसे वो बढ़ता जाता है वैसे वैसे उसका शेप्स भी क्या होता है? चेंज होता जाता है। Amoeba is a microscopic single cell organism found in the pond of water. ये कहाँ पाया जाता है? ये हमारे गंदे तालाब में पाया जाता है और इसको हम देख नहीं सकते हैं। इसको हम कैसे देखते हैं? माइक्रोस्कोप के माइक्रोस्कोप के हेल्प से देखते हैं। ये ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो इरेगुलर शेप, इसका कोई पर्टिकुलर शेप नहीं होता है। इसके अंदर क्या क्या रहता है? सेल मेम्ब्रेन। आपको बताऊं सेल मेम्ब्रेन कहाँ होती है? देखिए जो आउटलाइन से रखी है ना इसकी, इसको क्या बोलेंगे? सेल मेम्ब्रेन बोलेंगे। ये जो हमारी आउटलाइन है, ये देखिए, ये जो हमारी आउटलाइन आ रही है ना, इसको हम बोलेंगे सेल मेम्ब्रेन। क्या बोलेंगे? सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं, ठीक है। और इसके अंदर एक बीचों बीच एक न्यूक्लियस होता है। तो न्यूक्लियस क्या हो रहा है? ये जो आपको छोटा सा गोला दिख रहा है वो क्या है? हमारा न्यूक्लियस है, जो कि गोल के शेप में होता है। और एक बबल लाइक वैक्यूल, ये देखिए एक वैक्यूल से रखे छोटे छोटे, इसके अंदर क्या, ये क्या है? हमारे वैक्यूल्स हैं। तो amoeba is a capable of continuously changing its shape. मतलब क्या होता है, जैसे जैसे एमेबा बढ़ता है वैसे वैसे अपने वो शेप भी चेंज करते जाता है, अपने पोजीशन भी चेंज करते जाता है। अब it gives out one more finger like projection. अब आप देखिए एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन दे रखा है जिसको हम बोलते हैं इस सुपोपीडियम। क्या बोलते हैं हम इसको? सुपोपीडिया, या फिर इसको बोलेंगे सुपोपीडियम। इसके इस ये जो है, ये जो हमारा जा रहा है, इसके हेल्प से एमेबा क्या करता है, यहाँ से फूड लेता है एंड then ये अपने आप को क्लोज कर लेता है। किसके हेल्प से? सुपोपीडिया के हेल्प से वो क्लोज कर लेता है और उसके बाद वो उस खाने को डाइजेस्ट करने की कोशिश करता है। ये देखिए देखा इस सुपर वीडियो को हम फाल्स फीड्स के नाम से भी जानते हैं, जो कि फूड को कैप्चर कर लेता है। क्या कर लेता है? एकदम से कैप्चर करके और अपना मुंह बंद कर देता है। It food consists of micro on sensing food, amoeba give out pseudopodia which surround the food particle and ultimately take the food particle. The food particle inside the amoeba forms a food vacuole. अब ये जो फूड रहेगा वो कहाँ जाएगा? इस वैक्यूल के अंदर जाएगा, सॉरी इस फूड वैक्यूल के अंदर जाएगा।
अभी फ़ूड कहाँ जाएगा? इस फ़ूड वैक्यूल के अंदर जाएगा। कहाँ जाएगा? इस फ़ूड वैक्यूल के अंदर जाएगा। Digestion of food particle is chemical process से कौन सी प्रोसेस से होता है? केमिकल प्रोसेस से होता है। जो इसमें से क्या होता है? जो डाइजेस्टिव जूस जो डाइजेस्टिव जूस होते हैं वो अलग निकल जाते हैं। The digestive secreted into the food vacuole कहाँ चले जाते हैं? फ़ूड वैक्यूल के अंदर जाते हैं and help in breaking down to simple substance और फिर क्या करते हैं? वो छोटे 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 भागों में छोटे छोटे भागों में टूट जाते हैं और उसके बाद जो उसमें से फ़ूड रहता है वो लोग उसको एब्जॉर्व कर लेते हैं और एसिमुलेशन मतलब मैंने आपको बताया एसिमुलेशन में क्या होता है, वो अपनी साइज़ को बढ़ाना शुरू कर देते हैं और जो अनडाइजेस्ट फ़ूड रहता है वो किसके हेल्प से निकल जाता है? टेम्पररी वैक्यूल के हेल्प से वो लोग बाहर निकाल देते हैं। तो स्टूडेंट एमोबा का कुछ इस तरह से प्रोसेसर रहता है। अब हम पढ़ेंगे Nutrition In Human. जिस तरह एनिमल्स को न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है, जिस तरह प्लांट्स को न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है, उसी तरह ह्यूमन को भी न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है। तो we human being human beings को हर दिन खाना चाहिए। What happen to this food, where does it go, ये कहाँ जाता है, कैसे होता है, वो सब हम इसके अंदर पढ़ेंगे। You have already learn that humans are omnivores. आप लोगों ने पढ़ा है कि जो ह्यूमन है वो ऑमनीवर्स। ऑमनीवर्स क्या होते हैं? जो प्लांट्स को भी खाते हैं और एनिमल्स को भी खाते हैं। तो उनकी बॉडी प्लांट को भी डाइजेस्ट कर लेती है और एनिमल को भी डाइजेस्ट कर लेती है। We take in the food through our mouth. हमको पता है हम खाना कैसे लेते हैं, मुँह से लेते हैं। From the mouth it passes through a number of organs the body. Mouth के बाद वो बहुत सारे अलग अलग ऑर्गन्स में जाती है। किसके थ्रू जाती है वो? फूड के अंदर। मतलब जब हम लोग खाना खाते हैं ना, तो हमारे यहाँ ये देखिए जो ग, ये आपको डायरेक्ट रखा है, ये जो चीज़ है ना, इसको हम क्या बोलेंगे? फूड पाइप बोलेंगे या एलिमेंट्री कैनल बोलेंगे। अब एलिमेंट्री कैनल कैसी होती है? एक लॉन्ग टाइप रहती है और कॉइल ट्यूब मतलब गोल गोल घूमी हुई रहती है, जिसके अंदर क्या होता है, ये क्या कंस्ट्रक्ट करती है? माउथ या माउथ कैविटी को। एसोफेगस जो हमारी फूड पाइप, सबसे पहले हम लोग माउथ से खाना लेंगे, then ये एसोफेगस मतलब फूड पाइप के अंदर पहुंचाती है, then हमारे स्टमक के अंदर पहुँचता है मतलब पेट के अंदर, फिर हमारे small intestine, then large intestine और then हमारा खाना जो है वो वेस्ट प्रोडक्ट की तरह बाहर निकल जाता है। तो हमारा जो फूड प्रोसेस है वो कैसे आता है? सबसे पहले तो बेटा माउथ में जाता है, then oesophagus में जाता है, then stomach में जाएगा, then small, then large और then आखिरी और फाइनली एलिमेंट्री मतलब एलिमेंट हो जाएगा। तो अब हम पढ़ेंगे इसका एलिमेंट्री ग्लैंड्स। एलिमेंट्री ग्लैंड्स क्या होता है वो पढ़ेंगे। तो a few glands are associated with the alimentary glands. अब एलिमेंट्री ग्लैंड्स में भी बहुत सारे छोटे छोटे ग्लैंड्स कनेक्टेड है, जैसे सलाइवरी ग्लैंड। सलाइवरी सलाइवा मतलब आपको पता है क्या होता है? सलाइवा मतलब होता है थूक। जब हम खाना खाते हैं ना, जब हम खाना खा रहे होते हैं तो वो जो खाना रहता है वो तो काफ़ी रॉ मतलब सख्त रहता है तो जब वो हमारे सलाइवा से मिलता है तो उसमें क्या होता है, सलाइवा से जब वो मिलेगा ना, तब वो जो खाना रहेगा वो इजीली हमारे फ़ूड पाइप के अंदर जाएगा, ठीक है? इजीली हमारे फ़ूड पाइप के अंदर जाता है। This gland secret इसके बाद क्या करता है, जब वो सलाइवा के साथ हमारा फ़ूड मिल जाता है तो जो हमारे इसमें से जो फ़ूड में से वो डाइजेस्टिव जूस जो होता है, जो हमारे को एनर्जी प्रोवाइड करता है, वो हमको मिलता है। The alimentary canal and the associate glands together consider digestive system. जो एलिमेंट्री कैनल है वो किससे रिलेटेड होती है? डाइजेस्टिव सिस्टम से। जो सबसे पहले हमारा क्या होता है, प्रोसेस इंजेशन होता है। इंजेशन में क्या आता है, सिर्फ और सिर्फ हम मुंह के अंदर खाना खाते हैं, मुंह के अंदर हमारा खाना जाता है, उस प्रोसेस को हम बोलेंगे इंजेशन। अब सेकंड आ रहा है माउथ। माउथ में क्या होता है, the food is taken ingestion through the mouth. हम लोग खाना खाए से खाते हैं, माउथ से खाते हैं। The teeth and the tongue with the mouth play important role in the digestion of food. जो हमारे टीथ और टंग रहते हैं वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं खाने के लिए, खाने को चबाने के लिए, खाने को छोटे छोटे प्रोसेस को करने के लिए हमारे लिए टीथ और टंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। अब टीथ, टीथ क्या होते हैं, तो टीथ आपको पता है हमारे दो तरह के होते हैं, प्राइमरी टीथ और परमानेंट टीथ। प्राइमरी टीथ को हम लोग डेड डेडिशियस टीथ और मिल्क टीथ के नाम से भी जाना जाता है। ये कब होते हैं, एक बेबी के अंदर होते हैं जो छः महीने के अंदर अंदर आते हैं। इसके अंदर कितने टीथ आते हैं, हमारे बीस टीथ आते हैं, दस इन ईच जो हम जो मतलब कह रहे हैं जबड़े हैं, दस हमारे जबड़ों में रहते हैं। चार तो इंसीसर्स, दो कैनिस, चार प्रीमोलर्स और नौ मोलर्स। इंसीसर्स क्या होते हैं, जो हमारे फ्रंट के टीथ जो होते हैं हम उसको इंसीजर्स बोलते हैं, और उसके बाद के टीथ को हम कैनन्स बोलते हैं, और हमारी जो दाढ़ें होती हैं उनको बोलते हैं मोलार्स एंड प्रीमोलार्स, ठीक है। अब परमानेंट टीथ क्या होते हैं, तो परमानेंट टीथ जब हमारे प्राइमरी टीथ अगर हम उसको देखा जाए तो हम लोग बोलते हैं मिल्क टीथ, मतलब दूध के दांत, दूध के दांत भी हम उसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं, दूध के दांत भी हम उसको बोलते हैं। तो जब ये दूध के दांत क्या होते हैं, जब टूटने लग जाते हैं, कब टूटते हैं हमारे दूध के दांत, जब हम छः या सात साल के होते हैं तो हमारे दूध के दांत टूटने लग जाते हैं। तो उसके बाद हमारे क्या आते हैं, परमानेंट टीथ आते हैं। और परमानेंट टीथ कितने होते हैं, थर्टी टू होते हैं। और हर जबड़े में कितने होते हैं, सोलह होते हैं। चार इंसीसर्स, दो कैनीज, फोर प्रीमोलार्स और सिक्स मोलार्स होते हैं, जिसको हम विजडम टीथ के नाम से भी जानते हैं। अब हम क्या पढ़ेंगे, काइंड्स ऑफ टीथ। मैंने आपको बताया मोलार्स प्रीमोलार्स क्या होते हैं, वो हम इसमें डीपली पढ़ेंगे।
तो the four teeth incisors canines premolars and molars ठीक है? तो इंसीजर्स क्या होते हैं? ये एक शार्प और स्ट्रेट टीथ होते हैं, जिससे हमको जो फ़ूड रहता है, हम क्या करते हैं, उसको छोटे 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 बाइट्स में काटते हैं। किसके, जब हम छोटे छोटे फूड्स को छोटे छोटे भागों में बांटते हैं तो हम किसके थ्रू बांटते हैं? इंसीजर्स के थ्रू बांटते हैं। कौन से टीथ के ऊपर बांटते हैं? इंसीजर्स टीथ के ऊपर बांटते हैं, काटते हैं। The canines are the most pointed incisor अब जो कैनिस जो होते हैं हमारे इंसीजर्स इंसीजर्स तो आगे के और कैनिस के होते हैं, हमारे उसके पीछे के होते हैं, जिसके अंदर क्या होता है, ये टीयरिंग करते हैं टीथ को क्या करते हैं, टीयर्स करते हैं मतलब उसको हेल्प करते हैं। किसको हेल्प करते हैं? इंसीजर्स को हेल्प करते हैं छोटे छोटे भागों में काटने के लिए। आपने देखा होगा जो कुरकुरे के पैकेट्स होते हैं, वो लोग हम किससे काट छिलते हैं? साइड वाले टीथ से हम लोग उसको छीलते हैं। कुरकुरे के देख लो, लेस के देख लो, जो हम उसके जो पैकेट्स होते हैं वो काय से काटते हैं? कैनिन्स के हेल्प से हम लोग काटते हैं। अब आएगा हमारा मोलार्स और प्री मोलार्स। तो मोलार्स क्या होते हैं? मोलार्स क्या होते हैं? शार्प दाढ़े, हमारी जो दाढ़ें होती है हम उसको मोलार्स बोलते हैं। और जो दाढ़ों के आगे जो हमारे जौ मतलब जबड़ों के अंदर अटके हुए रहते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? प्रीमोलार्स बोल। अब हम पढ़ेंगे टेम्पररी मिल्क टीथ और permanent milk teeth. Temporary teeth मैंने आपको बताया जब इंसान जन्म लेता है तो उसके कोई दांत नहीं रहते, लेकिन जब वो इंसान छः महीने का होता है तो उसको टेम्पररी मिल्क टीथ आने लग जाते हैं। और फिर उसके बाद जब वो टेम्पररी मिल्क टीथ टूटते हैं तो वो काई में आने लग जाते हैं, परमानेंट टीथ में आने लग जाते हैं। हमारे जो मिल्क टीथ रहते हैं वो कितने होते हैं? ट्वेंटी रहते हैं, जो बाद में रिप्लेस कैसे हो जाते हैं परमानेंट टीथ। परमानेंट टीथ में कितने टोटल टीथ्स होते हैं? थर्टी टू टीथ्स होते हैं। The number and the kinds of teeth possessed X Y the formula, जिसको एक फार्मूले के नाम से बताया गया है जिसको हम बोलते हैं डेंटल फार्मूला। डेंटल फार्मूला में वन कैनिस, कैनिस को सी, प्री मोलार्स को पी, मोलार्स को एम। तो इसका फॉर्मूला बनता है I ratio C ratio P ratio M. अब हम पढ़ेंगे किसके बारे में पढ़ेंगे, हम टंग के बारे में पढ़ेंगे। टंग मतलब क्या होता है? जीवान, जो कि क्या इसके लिए हेल्प होती है? खाने को चबाने के लिए हेल्प होती है। तो helps in mixing the chewed food saliva, जो हमारा खाना रहता है उसको थूक से मिलाने के लिए हेल्पफुल करती है। और ये हमको बहुत सारे टेस्ट बताती है कि हमारे टेस्ट कैसे होते हैं, बीटर होते हैं। ये देखिए आपको डायग्राम दे रखा है, बीटर मतलब तीखा, सौर मतलब सॉर मतलब वो सॉल्टी मतलब नमक वाला, स्वीट मतलब मीठा और सॉर मतलब क्या होता है, खट्टा मीठा है। तो ये सब जो होते हैं वो हम किस किस तरह टेस्ट करते हैं, टंग के थ्रू हम लोग टेस्ट करते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे ओसोफेगस। ओसोफेगस मतलब क्या होता है, फ़ूड पाइप। मतलब जब हम खाना खाते हैं तो खाना खाने के बाद जो सैलोड फ़ूड रहता है, मतलब जो हमारा सैलोड फ़ूड मतलब जो ब्रेकडाउन वाला फ़ूड रहता है वो कहाँ में जाता है, हमारे फ़ूड पाइप स्टमक में जाता है। किसके हेल्प से जाता है, फ़ूड पाइप के हेल्प से आता है। तो फ़ूड पाइप नेक मतलब गर्दन और चेस्ट का के बीच का जो काम करती है वो क्या होती है, हमारी फ़ूड पाइप कहती है। अब हम बोलते हैं स्टमक, तो स्टमक क्या होता है, स्टमक एक यू शेप्ड होता है। स्टमक कैसा होता है, यू शेप्ड होता है और थिक फ्लैटेड बैक, एक बैक की तरह होता है। इन द अपर एब्डोमेन, ऊपर की तरफ से it is a widest part, मतलब बहुत बड़ा रहता है, बहुत ज़्यादा बड़ा रहता है। तो जब खाना कहाँ जाता है हमारा, उसके फ़ूड पाइप की बात कर सकता है, स्टमक के अंदर जाता है। इसके अंदर क्या करता है stomach, the mucus protects the inner lining of stomach. जो म्यूकस रहता है वो हेल्प बचाता है, हेल्प करता है किसको, स्टमक को प्रोटेक्शन करने के लिए। The acids kill bacteria which enters along with the food and also make the medium acidic so the digestive can act. इसके अंदर क्या करता है, जो एसिड रहता है, जो हमारा एसिड रहता है, जो हमारे बैक्टीरिया के साथ जो भी गंदे बैक्टीरिया आ जाते हैं, एंजाइम्स आ जाते हैं, तो वो क्या करता है, उसको उससे मारता है और उसमें से उसको डाइजेस्टिव जूस निकाल लेता है और इसलिए उसको मारता है ताकि हमारे बॉडी जो है बीमार ना हो सके। The partially digest food from the stomach goes into the small. अब जो बचा हुआ जो खाना रहता है, जो डाइजेस्ट थोड़ा सा फ़ूड रहता है, वो कहाँ जाता है, हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या होता है, small intestine is highly coated about seven point five metre long tube. तो जो इंटेस्टाइन्स होती है वो कैसे हाईली कोल्ड, आपने वो देखा है अगरबत्ती जो कछुआ वो कैसे गोल गोल रहती है, तो वैसे स्मॉल इंटेस्टाइन भी कैसे से गोल गोल रहती है और वो कितने मीटर लॉन्ग होती है, seven point five metre long रहती है। Digestion of all types of foods carried and completed. जो भी हमारा डाइजेशन का फॉर्म होता है वो कहाँ होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। Food also take place the absorb is pass in the blood, और जो हमारा जो खाना एब्जॉर्ब करा हुआ है वो कहाँ जाता है, हमारे ब्लड सिस्टम में जाता है। Through which the nutrients reach all the parts of the body. उसके बाद क्या करता है, जो भी हमारे जो डाइजेस्टिव जूस रहता है उसका जो भी सारा जो न्यूट्रिएंट्स रहता है वो कहाँ होता है, हमारे बॉडी के अंदर जाकर पास होता है, मतलब जाता है वहाँ तक। रिच मतलब पहुँचना।
In the small intestine is carried out with the help of किस किस के हेल्प से होता है? लीवर और पेनक्रियाज। जो हमारे इसमें डाइजेशन होता है वो किसके थ्रू होता है? लीवर और पेनक्रियाज के थ्रू होता है। आप बोलोगे लीवर क्या होता है? तो लीवर एक लार्जेस्ट ग्लैंड है हमारी बॉडी के अंदर। ये कैसे कलर का होता है? रेडिश ब्राउन ग्लैंड की तरह होता है, जो कि upper part of abdomen on the right side, मतलब हमारे जो चेस्ट है उसके ऊपर साइड में ही मिलेगा आपको। It secreted bile juice with the help of digestion fund. वो क्या करता है? जो फैट्स को डाइजेस्ट करता है और उसमें से बाइल जूस मतलब हमारे लिए एनर्जी की जूस निकालता है, जो कि हमारे बॉडी को न्यूट्रिएंट्स देता है। अब ये क्या पेनक्रियाज क्या है? तो पेनक्रियाज एक क्रीम कलर्ड है, local locate just below the stomach, जो कहाँ पर है? स्टमक के नीचे आता है। और ये क्या करता है? जो कार्बोहाइड्रेट्स रहते हैं उसको ब्रोकन करता है किसमें? सिंपल शुगर में, ताकि उससे हमको मिल सके, ग्लूकोज मिल सके। फैट्स को भी कन्वर्ट करता है फैटी एसिड्स में और प्रोटीन्स को कन्वर्ट करता है एमिनो एसिड्स में। अब हम पढ़ेंगे एब्जॉर्ब लार्ज इंटेस्टाइन। तो लार्ज इंटेस्टाइन क्या होता है, ये कैसे होते हैं, इसके अंदर ये कितने कितने बड़ा बैग होता है? 1.5 मीटर्स बड़ा बैग होता है और ये शॉर्टर छोटा रहता है, भले इसका नाम लार्जर है लेकिन ये स्मॉल इंटेस्टाइन से छोटा रहता है। इसके अंदर क्या होता है? नो डाइजेशन के अंदर कोई भी डाइजेशन नहीं होता है। इसका मेन फंक्शन क्या रहता है? पानी को ऑब्जर्व करना, अनडाइजेस्ट फूड मटेरियल, जो हमारे जो कुछ फूड होते हैं जो डाइजेस्ट नहीं हो पाते उसमें से किसको ऑब्जर्व करना? पानी को ऑब्जर्व करना। अब हमारा आता है रेक्टम। रेक्टम क्या होता है? तो undigest waste from the large intestine passes, जो हमारा खाना डाइजेस्ट नहीं हुआ है वो कहाँ जाता है? रेक्टम में जाता है। और वो जो स्टोर जाता है वो कहाँ जाता है? सेमी सॉलिड फेसेस के रूप में स्टोर जाता है, मतलब टफ हार्ड मटेरियल में जाके वो वहाँ पे सेव हो जाता है। क्या होता है? वो बाहर निकल जाता है। किसके रूप में बाहर जाता है? पॉटी के रूप में हमारे से बाहर जाता है, जिसको हम इजिशंस के नाम से भी कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे न्यूट्रिएंट्स इन रूमेंट्स। अब रूमेंट्स मतलब आपको पता है क्या है? जो जानवर में ही आता है, जो मतलब बार बार खाता रहता है, मतलब खाना खाने के बाद भी आप देखेंगे काऊ को, बफेलो को, डियर्स को, जिराफ्स को, उनका मुंह क्या चलता ही रहता है, उनका मुंह कभी थक मतलब रुकता नहीं है। तो हम उसको क्या बोलेंगे? रूमेंट्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे? रूमेंट्स बोलेंगे। मतलब उनमें एक क्षमता रहती है कि वो जो होता है वो खाने को मतलब वापस अपने फूड पाइप में लाकर उसको कंटिन्यूसली चबाते रहते हैं और उसमें से न्यूट्रिएंट्स लेते रहते हैं ताकि उनकी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स पहुँचता है। उसको हम क्या बोलेंगे?
रूमेंट्स बोलेंगे। You must observe animals cow goat swallowing food आपको, आपने देखा होगा कि वो लोग अपने माउथ में वापस खाने को लाकर बार बार चबाते जाते हैं, चबाते जाते हैं, जिसको हम क्या प्रोसेस बोलेंगे? जो कर्ड कर्ड बोलेंगे। और ऐसे एनिमल्स को बोलेंगे कर्ड चूइंग एनिमल्स। क्या बोलेंगे? कर्ड चूइंग एनिमल। वो लोग अपने खाने को वापस बुलाकर बार बार खाते जाते हैं। The plant eating animals are called ruminants. उनको क्या बोलेंगे? जो प्लांट्स को खाते हैं उनको रूमिनेंट्स बोलेंगे। और जिस प्रोसेस को क्या बोलेंगे? रूमिनेशन। क्या बोलेंगे हम? रूमिनेशन। तो इसमें क्या होता है कि फोर चैम्बर्स रहते हैं, rumen, reticulum, omasum and abomasum. The food is first swallowed and stored in the first of chamber called rumen. जहाँ सबसे पहले खाना सेव्ड होता है उनका, उसका बोलेंगे रूमेन बोलेंगे। The foods get partially digest in the rumen. कुछ तो वहाँ पे डाइजेस्ट हो जाता है जिसको हम बोलेंगे कट, और जो कुछ डाइजेस्ट नहीं होता है उसको हम क्या बोलेंगे, जो कि ट्रांसफ़र कर देंगे कहाँ, रेक्टुलम में हम लोग उसको ट्रांसफ़र कर देंगे। और जब वो खाने को वापस अपने मुंह में बुलाएगी और बार बार चबाती जाएगी, उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, रूमिनेशन बोलेंगे। Once the food is chewed it gets swallowed for the second time and moves to the third chamber. सबसे पहले खाना क्या होता है, इनका मुंह में जाता है, वो लोग जल्दी जल्दी खा लेते हैं। और then जब वो आ, क्या बोलते हैं, सेकेंड चैम्बर से जो कुछ तो उनका डाइजेस्ट हो जाता है, और जब वो थर्ड चैम्बर में जाएगा तो वो वापस वो खाने को बुलाएंगे और बार बार चबाएंगे। तो the food from omasum is then push to the fourth chamber. कहाँ पे जाएगा, एबोसम में जाएगा। Where the food is act upon a digestive juice. उसमें से फिर उसके बाद क्या होगा, जो उनका जो फूड रहेगा वो डाइजेस्टिव जूस में जाएगा, जिसको हम बोलेंगे ट्रू स्टमक। क्या बोलेंगे, ट्रू स्टमक बोलेंगे। और then उनका, उनके जो एनिमल्स है, then जो खाना है वो कहाँ जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा। उसमें से फूड्स को लेंगे और उनका जो डाइजेशन रहेगा वो क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा। और फाइनली जो अनडाइजेस्ट फूड रहेगा वो किसके थ्रू बाहर निकल जाएगा, इजेस्टेड के थ्रू बाहर निकल जाएगा। तो सो स्टूडेंट्स, हमने इसमें क्या पढ़ा, Nutrition In Animals पढ़ा, Nutrition In ह्यूमन बींग्स पढ़ा और Nutrition In रूमेंट्स पढ़ा, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम लोग खाना खा तो लेते हैं, लेकिन खाना उसके बाद किस प्रोसेस में कैसे गुजरता है वो हमने इस चैप्टर में पढ़ा। होप आपको इस वीडियो से ये चैप्टर क्लियर हुआ होगा। Thank you.